हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आप देख रहे हो Enfield Parts Library, मैं परवेश शर्मा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे रॉयल इनफील्ड के विन नंबर के बारे में। ये विन नंबर क्या होता है? आपने अक्सर देखा होगा आपकी बुलेट बाइक में या रॉयल इनफील्ड की कोई भी बाइक है, आप उसका हैंडल लेफ़्ट साइड में घुमाएँगे तो राइट साइड में पट्टी पे एक नंबर लिखा होता है। नंबर जो उस पर लिखा होता है एम ई थ्री करके कुछ एक नंबर होता है, उसका क्या मीनिंग होता है और क्यों लिखा होता है वो। दोस्तों, आज हम उस, उसके बारे में जानेंगे पूरी डिटेल में। और मैं आपको बता दूं, उस विन नंबर को आप जानने के बाद, पूरी डिटेल में जानने के बाद कभी भी नहीं भूलेंगे। और अगर आपने इसका विन नंबर का डिटेल जान लिया, डिटेल जान लिया कि ये क्यों होता है, किस लिए, एक एक वर्ड का अगर आपने मीनिंग आज जान लिया, मैं आपको एक एक वर्ड का मीनिंग बताऊंगा कि इस वर्ड का क्या मीनिंग है। जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा, ये चेचिस नंबर है। इस चेचिस नंबर में ये आपको लगभग सत्रह डिजिट दिख रहे हैं। सत्रह डिजिट के एक एक डिजिट का हम मीनिंग समझेंगे, क्या मीनिंग है इसका और इस यहाँ पर क्यों दिया होता है। ये दोस्तों व्हीकल का एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, व्हीकल की विन नंबर बोलते हैं इसको, विन नंबर बोल सकते हैं, चेचिस नंबर बोला जाता है। इसको हम पूरी डिटेल में जानेंगे दोस्तों। एक एक नंबर का अगर आपने जान लिया कि इस वर्ड का क्या मीनिंग है, तो दोस्तों आपको कभी भी किसी भी डीलरशिप पे जाकर आपकी बाइक की डिटेल नहीं निकलवानी पड़ेगी। आप खुद ही आपकी बाइक को देखकर विन नंबर से आप अपनी बाइक की या किसी भी अपने फ्रेंड्स वगैरह की किसी की भी बाइक का विन नंबर देख कर आप बता दें कब मैन्युफैक्चरिंग हुई है, इसमें क्या क्या फंक्शन है आपकी बाइक में, कौन से मंथ में मैन्युफैक्चरिंग हुई है, सारी डिटेल आप बता देंगे। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फ्रेंड्स देखिए स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा सत्रह डिजिट का एक विन नंबर, चेचिस नंबर, जो कि एम ई थ्री से स्टार्ट होता है। फ्रेंड्स रॉयल इनफील्ड की कोई भी बाइक को आपको एम ई थ्री कोड सबसे स्टार्टिंग में दिखेगा। ये रॉयल इनफील्ड का खुद का अपना कोड है, जिससे आप पहचान सकते हो कि ये किस बाइक का कोड है। तो एम ई थ्री तो सिर्फ रॉयल इनफील्ड का अपना कोड है, तो हर बाइक में रॉयल इनफील्ड की कोई भी बाइक को आपको एम ई थ्री लिखा हुआ ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये रॉयल इनफील्ड का खुद का अपना कोड है, मैन्युफैक्चरिंग कोड है। फ्रेंड्स फोर डिजिट पे हम बात कर लेते हैं। फोर डिजिट ये यू लिखा हुआ है, इंजन की फैमिली बताता है आपकी बाइक में कौन सी फैमिली का इंजन लगा हुआ है। ये हमारे रॉयल इनफील्ड की बाइक में दो तीन तरह के इंजन आते हैं, जिसमें एक तो यूसी इंजन होता है, किसी बाइक में जिसमें जे लिखा हुआ है उस बाइक में जे सीरीज इंजन लगा हुआ है, के लिखा है उसमें के वाला इंजन लगा हुआ है, जो कि आपकी हर बाइक में अलग अलग यहाँ पे लिखा हुआ होगा। किसी बाइक में यू लिखा मिलेगा, किसी में के, किसी में जे, किसी में ट्विन स्पार्क इंजन वाला ही जो बाइक है सिक्स फिफ्टी वो इंजन होगा। तो फ्रेंड्स जो ये फोर्थ डिजिट है आपको इंजन की फैमिली बताता है आपकी बाइक में कौन सी फैमिली का इंजन लगा हुआ है। नेक्स्ट डिजिट है जो आपकी फाइव लिखी हुई है, ये अलग अलग दिखेगी आपको, कहीं फाइव दिखेगी। ये इंजन की कैपेसिटी बताता है कि आपका इंजन कितने सीसी का है। ये 500 सीसी का इंजन है, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स फाइव लिखा हुआ है। किसी में थ्री लिखा होता है तो 350 सीसी का इंजन होता है, किसी में फोर लिखा होता है वो 410 या 450 सीसी का इंजन होता है।
फ्रेंड्स फाइव डिजिट है जो आपको बताता है कि इंजन की कैपेसिटी, वो इंजन कितने सीसी का है। किसी पे सिक्स लिखा होता है तो वो 600 सीसी का इंजन है 650 सीसी का इंजन होता है। सेवन डिजिट की बात कर लेते हैं फ्रेंड सेवन डिजिट क्या बताता है कि आपका स्टार्ट कैसे होती है। ये सेल्फ स्टार्ट है, इसका मतलब है सेल्फ स्टार्ट। किसी किसी में के लिखा होता है, के का मतलब होता है किक, जो कि हमारी स्टैंडर्ड बाइक में है। सिर्फ स्टैंडर्ड बाइक में ही के लिखा मिलेगा, बाकी सभी में आपको एस देखने को मिलेगा, क्योंकि हमारी रॉयल इनफील्ड की सभी बाइक्स हैं वो सब सेल्फ स्टार्ट है। और रॉयल इनफील्ड की न्यू स्टैंडर्ड आने लगी है, वो भी अब सेल्फ में आने लगी है। पहले किक में आती थी, सिर्फ उसमें किक होती थी, सेल्फ स्टार्ट नहीं होती थी। अभी रॉयल इनफील्ड के सभी बाइक्स सेल्फ स्टार्टेड है, उसमें किक आनी बंद हो गई है सभी बाइक्स में। उसके बाद आपको एस के बाद जो फाइव आपको दिखाई दे रहा है, ट्रांसमिशन दिखाई दे रहा है, आपकी बाइक में कितने गियर हैं, ये गियर की बता रहा है कि आपकी बाइक में फाइव गियर हैं, सिक्स गियर हैं, वो इसमें बता रहा है। तो जैसे कि ये सिक्स फिफ्टी बाइक्स होते हैं, उसमें सिक्स लिखा देख मिलेगा आपको यहाँ पर, यहाँ पर सिक्स देखने को मिलेगा क्योंकि उसमें सिक्स गियर होते हैं। बाकी सभी बाइक्स में लगभग फाइव गियर्स ही होते हैं। एस के बाद जो फाइव है, ये वाला ट्रांसमिशन बताता है। ट्रांसमिशन मतलब गियर की नंबर ऑफ गियर, आपकी बाइक में कितने गियर हैं। नेक्स्ट डिजिट आपको एफ देखने को मिलेगा। इस एफ का क्या मतलब होता है फ्रेंड्स, पहले की जो बाइक्स आती थी उसमें कार्बोरेटर आता था, तो आप अगर जो बी एस फोर बाइक्स देखेंगे यहाँ पर आपको सी देखने को मिलेगा। सी का मतलब कार्बोरेटर, उन बाइकों में कार्बोरेटर का यूज़ किया गया है। लेकिन इन बाइकों में जहाँ पर एफ आपको देखने को मिलेगा, एफ का मतलब है फ्यूल पंप। यहाँ पर फ्यूल का बता रहा है कि यहाँ पर फ्यूल कैसे आपका यार अभी की जो बी एस सिक्स बाइक आने लगी है उसमें फ्यूल पंप का यूज़ होने लगा है। आप इससे बता भी सकते हैं आपकी बाइक में कौन सा एयर फिल्टर लगा है। एफ का मतलब फ्रेंड्स यही होता है कि आपकी बाइक जिसमें फ्यूल पंप आया है वो फ्यूल पंप वाली बाइक्स जो भी हैं सभी आपकी बी एस सिक्स होंगी। इससे आप ये भी पहचान सकते हैं आपकी बाइक बी एस फोर है या बी एस सिक्स। अगर सी लिखा हुआ है तो बी एस फोर है, अगर एफ लिखा हुआ है तो बी एस सिक्स है। डिजिट की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, जो एफ के बाद ज़ीरो लिखी हुई है। ज़ीरो का मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको तीन ही डिजिट देखने को मिलेंगे, तो ज़ीरो वन और टू। इसका मतलब होता है कि हमारे रॉयल इनफील्ड के इंडिया में सिर्फ तीन ही प्लांट हैं जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है। ज़ीरो का मतलब है प्लांट नंबर वन, एक का मतलब है प्लांट नंबर दो, और जहाँ पर टू लिखा हुआ है उसमें प्लांट नंबर थ्री का मतलब है ये मैन्युफैक्चरिंग कौन से प्लांट में हुई है। हमारे रॉयल इनफील्ड के तीन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट प्लांट है जो कि चेन्नई में है, तीनों इंडिया के चेन्नई में। पहले का नंबर, पहले जो जीरो का मतलब है ये बाइक आपकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है त्रिवित्यूर में, ये प्लांट का नाम है त्रिवित्यूर, और एक नंबर लिखा हुआ है तो वल्लमवडगम, ये प्लांट्स के नाम है जो कि चेन्नई में है, और दो नंबर लिखा हुआ है तो औरंगडम में मैन्युफैक्चरिंग हुई है। ये तीन हमारे रॉयल इनफील्ड के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं, त्रिवत्यूर, वल्लमवडगम और औरंगडम। फ्रेंड्स आप आपकी बाइक के विन नंबर का, चेचिस नंबर को देख के आप पूरी डिटेल बता सकते हो। आपके इंजन, आपकी बाइक में कौन सा इंजन लगा हुआ है, कितने गियर्स हैं, कौन सा स्टार्टिंग टाइप ऑफ स्टार्ट क्या है, इसका ट्रांसमिशन कितने गियर्स हैं, ये सब चीज़ आप बता सकते हो कौन से प्लांट में मैन्युफैक्चरिंग हुई है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड नेक्स्ट डिजिट की, जो नो लिखा हुआ है एफ जीरो नाइन, नाइन जो लिखा हुआ है एफ के बाद जीरो, जीरो के जस्ट बाद जो नाइन लिखा हुआ है इसके बारे में बात कर लेते हैं। इस नाइन का क्या मतलब होता है फ्रेंड? नाइन का मतलब है कि ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, आपकी बाइक कौन से ईयर में मैन्युफैक्चरिंग हुई है।
फ्रेंड्स, नौ का मतलब है 2009 में हुई है। उसके बाद से जो 2010 को हमने ए से प्रेजेंट किया हुआ है और 2011 को बी से रिप्रेजेंट किया हुआ है। फ्रेंड्स, इसके मैं आपको एक चार्ट दिखा देता हूँ। इसमें चार्ट में आप समझ सकते हो इसमें ए बी सी डी का क्या मतलब होता है। पहले डिजिट में आता था लिखा हुआ, अभी ये अल्फ़ाबेट्स में लिखा हुआ आने लगा है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसमें चार्ट दिखा रहा हूँ। नाइन का मतलब 2009, ए का मतलब 2010, बी का मतलब 2011, इस तरीके से चल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें एक डिजिट है जो कि एच के बाद आपको दिख रहा होगा आई। आई इसमें नहीं होता क्योंकि फ्रेंड्स आई लिख दे तो कन्फ्यूजन हो जाती है, आई है वन है, इसलिए इसमें आई नहीं दिया होता। देखिए जैसे यहाँ पर जे लिखा हुआ है, ये जे का मतलब 2018 होता है। ये बाइक मैन्युफैक्चरिंग है 2018 में। इस तरीके से दोस्तों आप पता लगा सकते हो आपकी बाइक भी कब और कौन से प्लांट में कहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग हुई है, कौन से ईयर में मैन्युफैक्चरिंग हुई है। और मंथ की बात कर लेते हैं, इससे जो नेक्स्ट डिजिट है ये होता है मंथ, ये कौन से मंथ में मैन्युफैक्चरिंग हुई है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें एच लिखा हुआ है, ये एच मैन्युफैक्चरिंग है। इसका भी मैं आपको कोड दिखा देता हूँ। जैसे ईयर का कोड होता है, ए का मतलब 2010, बी का मतलब 2011, सेम मंथ का भी कोड होता है। मैं उसका भी आपको चार्ट दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ए का मतलब है जनवरी, बी का फरवरी, सी का मार्च, डी का अप्रैल, इस तरीके से चलता है। फ्रेंड्स, यहाँ भी आपको एच के बाद आई देखने को नहीं मिल रहा होगा, आई और जे सेम आपको ईयर में भी नहीं दिख रहा था कि इसमें आई से, इसमें आई और जे दोनों ही आपको देखने को नहीं मिलेंगे। लास्ट के छः डिजिट आपको दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग ऑफ नंबर बताते हैं कि कितनी बाइक मैन्युफैक्चरिंग हो चुकी है। जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती रहेगी उसमें एक एक ऐड होता चला जाएगा। मान लीजिए दस हज़ार बाइक बन चुकी है तो यहाँ पर दस हज़ार नंबर लिखा होगा। ये वाली बाइक आपकी बीस हज़ारवीं नंबर पे बनी है तो इसका नंबर लास्ट में बीस हज़ार होगा। इस तरीके से नंबर चलता है, ये एक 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 ऐड होता चला जाता है। ये सभी बाइक्स में अलग अलग देखने को मिलेगा।